दोस्तों, भारत और रूस के बीच में जो एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटनाक्रम हो रहा है उसकी चर्चा करने के पहले आप उसका परिणाम देख सकते हैं LIC के चार्ट पर। आज से कुछ महीनों पहले जब LIC का शेयर 600 के लेवल पर था, कोई पूछता नहीं था इसे, तो हमारा LIC को लेकर व्यू बदला और हमने आपके साथ साझा किया। तब से लेकर आज तक LIC के शेयर ने तैंतालीस फीसदी का मुनाफा किया है और हमारे कई विद्यार्थियों ने LIC की इस उड़ान में बहुत बहुत प्रॉफिट कमाया है। पॉइंट दोस्तों यह है कि LIC लॉन्ग टर्म का धंधा है, इसलिए यदि आपने नीचे के लेवल पर LIC में निवेश कर रखा है तो इस घटनाक्रम पर नजर रखिए, क्योंकि भारत और रूस के बीच में जो ऑयल कारोबार होता है, ट्रेड बढ़ रहा है, तो जहाज जो भी हैं उनकी दुर्घटना हो सकती है, जहाजों का सामान समुद्र में फैल सकता है। तो इन सभी एक्सीडेंट के खिलाफ इंश्योरेंस चाहिए। अभी हम इंश्योरेंस लेते हैं लंदन की, America की कंपनियों से, परिणाम स्वरूप ये गोरे देश समय समय पर हमें प्रतिबंध लगाने की धमकियां देते रहते हैं कि अगर आपने हमारी बात नहीं मानी तो हमारी कंपनियां आपको इंश्योरेंस, री इंश्योरेंस की सुविधा नहीं देगी। चूंकि इंश्योरेंस री इंश्योरेंस नहीं मिल पाता है तो जहाज हम हायर नहीं कर पाते, भारत और रूस के बीच में ट्रेड नहीं हो पाता। तो भारत और रूस दो मित्र देशों के बीच फलते फूलते व्यापार की राह में रोड़ा है शिपिंग और इंश्योरेंस बिजनेस America और यूरोप की कंपनियों का। तो भारत का कहना रहा है कि हमारी खुद की इंश्योरेंस री इंश्योरेंस कंपनी होना चाहिए जिसकी मदद से हमारे जहाज अपने देश में ही इंश्योरेंस कराएंगे। तो कुछ ही चंद महीनों में भारत सरकार भारत के लिए, रूस के लिए एक इंश्योरेंस री इंश्योरेंस कंपनी का गठन कर सकती है। इस इंश्योरेंस कंपनी में भाई साहब कौन हिस्सेदारी लेगा, कौन इसे खड़ा करेगा, ये बड़ा सवाल है। लेकिन दोस्तों कॉमन सेंस के आधार पर अगर आप सोचें तो जो कंपनियां भारत में अभी इंश्योरेंस का कारोबार करती हैं, री इंश्योरेंस देती हैं, वही इस धंधे में आगे बढ़ेंगी। नए खिलाड़ी को आकर पैर जमाना बहुत कठिन रहता है इंश्योरेंस की फील्ड में। इसलिए ये जो इंश्योरेंस फैसिलिटी पैदा की जा रही है भारत और रूस के बीच में, उसके कारण भी LIC को नया बिजनेस मिल सकता है। LIC शिपिंग बिजनेस में भी उतर सकती है। इस बारे में अभी हमारा सिर्फ अनुमान है। ये अगर साबित हुआ तो, तो LIC का शेयर कहाँ पहुंचेगा ये बात आप सोच लो अनाप शनाप ढंग से। लेकिन अगर ये गलत भी पड़े तो भी कोई दिक्कत नहीं है, LIC का भारत में कारोबार बढ़ेगा ही बढ़ेगा।
Modi साहेब हर व्यक्ति को इंश्योरेंस देने की फिराक में हैं, तो LIC अभी भी बेहद सस्ते दाम पर मिलता है। बस आपको चार्ट एनालिसिस करके जब भी LIC सपोर्ट पर हो गिरावट के बाद, तब उसे खरीदने के मौके तलाशने हैं, ताकि आप मध्यम से लंबी अवधि में चक्रवृद्धि ब्याज की शक्ति का लाभ उठा के बहुत तेजी से मुनाफा कमा पाएं। अगर असाधारण प्रॉफिट हासिल करना है तो श्रीमान आपको थोड़ी सी कलाएं भी हासिल करना होंगी। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके Atmanirbhar Investor फ्यूचर्स एवं ऑप्शंस कोर्स अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिएगा।